आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे यहाँ पर AdaniPower के बारे में, स्टॉक से रिलेटेड फुल एनालिसिस करेंगे दोस्तों कि स्टॉक में कितना दम है और आगे भी कितना मल्टी बैगर परफॉर्मेंस दे सकता है, उससे रिलेटेड मैं आपको यहाँ पर एनालिसिस करके दिखाऊंगा और इतने सिंपल लैंग्वेज में बताऊंगा कि आप यहाँ पर खुद देखकर डिसीजन ले सकते हैं। इस स्टॉक में आपको फ्रेश बाइंग करनी चाहिए, सेल करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए, या ये स्टॉक मल्टी बैगर रिटर्न भी प्रोवाइड कर सकता है लॉन्ग टर्म में, उसके बारे में हम यहाँ पर डिटेल देखेंगे। अब सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात दोस्तों ये है कि कंपनी फंडामेंटली कितनी स्ट्रांग है वो हमको समझना पड़ेगा। और देखिए एक एक चीज़ देखेंगे ना तब हमें पता चलेगा। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर कर बैठे हो या करने वाले हो AdaniPower में, तो एक चीज़ को भी कभी भी मिस मत करना, क्योंकि मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट और ज़बरदस्त चीज़ें बताने वाला हूँ। तब आप यहाँ पर समझ जाएंगे कि आपको कैसे डिसीजन लेना है और कैसे स्ट्रैटेजी यूज़ करनी है। यहाँ पर हम पहले देखेंगे इस कंपनी के वॉल्यूम के बारे में। अभी वॉल्यूम क्यों देखना है, क्योंकि हमें पता चलता है कि इसमें यहाँ पर कोई भी इन्वेस्टर क्या कर रहा है। वॉल्यूम से हमें एक दो चीज़ें समझ में आती है। एक तो डेली बेसिस पर हमें स्टॉक में कितनी खरीदारी बिकवाली हो रही है वो भी समझ में आता है, और इसमें खरीदारी बिकवाली के बाद में कितने इन्वेस्टर ऐसे जो होल्ड कर रहे हैं अपने पोर्टफोलियो में स्टॉक को। अब देखिए वो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे कि पूरे डेली बेसिस पर बात करें, यहाँ पर four crore thirty four lakhs quantity उठाई जा रही है, उसमें से देखेंगे one crore thirty six lakh quantity hold की जा रही है। परसेंटेज वाइज बात करें तो आप देख सकते हैं थर्टी वन परसेंट का यहाँ पर अच्छा खासा स्टेक इन्वेस्टर अपने पोर्टफोलियो में जमा कर रहे हैं। ये चीज़ें आपको समझ में आ गई वॉल्यूम पे से। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट लेवल पर बात करेंगे देखिए रिटर्न के बारे में। अब यहाँ पर रिटर्न देखेंगे तो सभी को बहुत बढ़िया लगेगा, ग्रीन निशान में दिख रहा है ऑल टाइम। तो मैं आपको बता दूं इसमें आपको एक चीज़ नोटिस करनी पड़ेगी। देखिए कंपनी दो साल के परफॉर्मेंस में कहाँ थी, इसका रिटर्न देखिए एटी थ्री परसेंट नज़र आता है। और यहाँ पर देखिए एक साल में कैसा परफॉर्मेंस बढ़ा इसका, आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं। एक साल में स्टॉक ने कितना दो सौ तैंतीस परसेंट का रिटर्न कमा दिया। यहाँ पर आप छः महीने में देखेंगे तो डेढ़ सौ परसेंट के करीब नजर आता है। यहाँ पर तीन महीने में सेवेंटी एट परसेंट। ये ऐसे चमत्कार कैसे क्या हुआ है, सभी चीज़ें हम यहाँ पर आइडेंटिफाई करेंगे और समझ लेते हैं। मैं आपको बताऊंगा ज़रूर, आप यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग करते रहना। अभी देखिए इसमें एक बढ़िया बात देखने को मिलेगी, इसके जो प्रमोटर है उनके पास बहुत अच्छा स्टेक है, क्योंकि देखिए उनके पास पूरी तरीके से देखेंगे तो सेवेंटी फाइव परसेंट के करीब का स्टेक हमें देखने को मिलता है। ये अच्छी बात है कि पूरा कंट्रोल कंपनी के प्रमोटर के पास ही है। अभी इसमें देखिए फॉरेन निवेशक, फॉरेन निवेशक के पास आपको eleven point five four percent का स्टेक देखने को मिलेगा। और दिसंबर के जो रिजल्ट लगे उसके बाद उन्होंने यहाँ पर एक परसेंट का स्टेक कम किया है। म्यूचुअल फंड कोई भी यहाँ पर इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे इस कंपनी में। इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन जीरो होल्डिंग दोनों की भी, म्यूचुअल फंड और इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन की। अब इसमें डी आई एस देखिए सेवन परसेंट का स्टेक रखते हैं। डी आई एस ने यहाँ पर डेढ़ परसेंट का स्टेक दिसंबर के क्वार्टर के रिजल्ट के बाद उठाया गया है। और इसमें रिटेल इन्वेस्टर देखेंगे छः परसेंट के करीब उनका भी स्टेक देखने को मिलता है। अभी यहाँ पर फ्रेश यहाँ पर हम डिटेल देखेंगे और कुछ, जैसे कि हम यहाँ पर रिजल्ट की बात करेंगे। मैं आपको रिजल्ट इस कंपनी के एनुअल बेसिस पर बताऊंगा दोस्तों।
एनुअली बेसिस पर इस पर मैं बता रहा हूँ क्योंकि आपको यहाँ पर नोटिस देखने को मिलेगी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट कि कंपनी परफॉर्म कैसे कर रही है। देखिए क्वार्टरली बेसिस पर थोड़ा बहुत कम ज़्यादा उन्नीस बीस होता है, बट यहाँ पर एक एक्चुअल बात होती है कि कंपनी का जो एनुअली बेसिस पर होता है ना, पूरा यहाँ पर टोटल होता है फोर क्वार्टर का, और फोर क्वार्टर का जो टोटल रहता है उस पर हमें समझ में आता है कि कंपनी ने कितना यहाँ पर परफॉर्मेंस किया है पूरी तरीके से एक साल में। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा पूरी तरीके से सेल्स कंपनी की टेन परसेंट से ग्रोथ हुई है, कोई बात नहीं, सेल्स बढ़ी अच्छी बात है। अभी यहाँ पर एक बात मैटर करती है दोस्तों, किसी की कंपनी हो उसमें वर्किंग कैपिटल और चलाने के लिए जो चीज़ें चाहिए, प्रॉफिट जो होता है हर किसी कंपनी को ज़रूरत होती है, बट कंपनी देखिए प्रॉफिट के बजाय यहाँ पर क्या कर रही है, तो यहाँ पर बिल्कुल ही कंपनी लॉस में है। अब यहाँ पर देख सकते हैं one hundred thirty one percent से कंपनी को यहाँ पर नेट प्रॉफिट के बजाय लॉस होते हुए देखने को मिला है। अब यहाँ पर हम और भी चीज़ें देखेंगे जैसे कि मार्केट कैप। अभी देखिए इस कंपनी का मार्केट कैप कितना है दोस्तों, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा thirty four thousand four hundred forty two crore का। ये बात सही है, बट इसके पी रेशियो का कोई पता है क्या? वैल्यूएशन आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं हम, क्योंकि जो स्टॉक में देखिए जैसे कि तेज़ी और कभी भी यहाँ पर गिरावट हो रही है ना, उस स्टॉक के बारे में ऐसा कभी भी नहीं होता है कि उसका पी रेशियो फिलहाल पता है बोलकर। और अभी बताना भी चाहूँगा और कुछ चीज़ें देखिए, जैसे कि हम एक पर इसके कर्जे की बात करें तो कर्जा देख सकते हैं कितना है इसके ऊपर, यहाँ पर fourteen thousand three hundred seventy one crore बोल तो यहाँ पर ये समझ सकते हैं कि कर्जा भी अच्छा खासा बढ़ते हुए देखने को मिला है। और एक बात इसकी जो मैं आपको नोटिस करने कहता हूँ, हर किसी कंपनी में फंडामेंटली स्ट्रांग होना तो उस कंपनी का अर्निंग पर शेयर जो होता है ना वो प्लस में होता है, से कम से कम वो टू डिजिट में रहना बहुत अच्छा रहता है, हमारे लिए तो बहुत ही बढ़िया रहेगी दोस्तों। और मैं आपको जितने भी स्टॉक बताता हूँ ना बढ़िया बोलकर, उस स्टॉक का जाकर आप अर्निंग पर शेयर चेक करना, तब आपको पता चल जाएगा। और देखिए एक शानदार बात जो सभी इन्वेस्टर को पता होनी चाहिए, इस कंपनी के जो शेयर गिरवी रखे है वो। अब देखिए इस कंपनी के शेयर कितने गिरवी है, मैं आपको सभी चीज़ें बताऊंगा। जैसे हम यहाँ पर दो हज़ार बीस की बात करें मार्च महीने में, तो यहाँ पर उसका स्टेक देखिए कंपनी का कितना स्टेक था, यहाँ पर थर्टी टू परसेंट का। यहाँ पर दिसंबर में हम देखें तो आपको देखने को मिलेगा कितना रह चुका है, तो यहाँ पर ट्वेंटी नाइन परसेंट का। तो यहाँ पर कंपनी ने अपने जो गिरवी रखे शेयर वो कम किए, बट एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हम यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पर कम से कम कंपनी ने ट्वेंटी फाइव परसेंट का स्टेक गिरवी रखा होना तो कोई प्रॉब्लम नहीं दोस्तों, बट कंपनी का स्टेक अभी देखिए ट्वेंटी नाइन परसेंट का है। तो एक बात नोटिस करना, जैसे आप यहाँ पर समझ जाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा कि जितना ज़्यादा स्टेक गिरवी होता है उतना ही ओपन मार्केट में जिसके पास भी स्टेक गिरवी है उसने इतना स्टेक बेच दिया ना दोस्तों, पूरी तरीके से जो यहाँ पर टॉप लेवल पर आपको दिख रहा है ना स्टॉक, वो नीचे आ जाएगा एकदम ऐसा सडनली आपको कहूँगा नीचे आ जाएगा, खत्म पूरी तरीके से। आपको यहाँ पर बहुत ही जीरो परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिलेगा। अब देखिए इसके जो क्वार्टर वन के जो रिजल्ट होते हैं उसके बाद में आप जो क्वार्टर टू के रिजल्ट और क्वार्टर थ्री के रिजल्ट देखने को मिलेंगे और अभी आएंगे भी इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट, तो उस पर नोटिस कीजिए। देखिए यहाँ पर कंपनी कमाई क्या है, माइनस में है। यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं सभी ये जो आप देखकर अंडरस्टैंडिंग करते होंगे। और मैं आपको बता दूं इस कंपनी ने अभी तक एक रुपए का भी डिविडेंड नहीं दिया है। तो ये कंडीशन है पूरी तरीके से पावर सेक्टर की जो Adani POWER है उसके बारे में। और इस कंपनी की कमाई देखिए, कैश फ्लो की बात करें 2016 से लेकर कंपनी का 2020 तक का कैश फ्लो देखिए ऐसा कितना ज़बरदस्त तरीके से एक लिमिट में चल रहा है। बोले तो इसका परफॉर्मेंस कोई भी अच्छा तरीके से ग्रोथ वाला नहीं नज़र आता है, आप नोटिस कर सकते हैं। और यहाँ पर क्वालिटी की बात बता दूँ दोस्तों, एवरेज है, बिलो द क्वालिटी देखिए, बिलो द एवरेज बोल तो कंपनी खुद देख सकते हैं और आप डिसाइड भी कर सकते हैं, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। मैंने तो इसलिए कहा आपको पहले भी कि आप खुद देखकर आइडेंटिफाई करेंगे कि इस कंपनी में कैसा परफॉर्मेंस करना है आपको। और देखिए कंपनी मार्केट कैप से भले ही यहाँ पर टाटा पावर से बड़ी नज़र आती है थोड़ा बहुत, बहुत ही कम यहाँ पर, जैसे कि हम एक हज़ार करोड़ की बात कर ले तो इतनी महंगी नज़र आती है। बट आपको बता दूँ इस कंपनी का जो वेटेज है मार्केट में टाटा पावर का, उतना यहाँ पर Adani POWER का नहीं है। गुडविल होना चाहिए दोस्तों मार्केट में, पहचान जो होती है ना बढ़िया तरीके से वो होनी चाहिए। अब यहाँ पर पहचान तो आप बोलेंगे सर Adani POWER के तो सभी को पता ही भी है, तो मैं आपको बता दूं जो यहाँ पर क्वालिटी और ट्रस्ट की जो बात होती है, जो इनके शेयर गिरवी नहीं है। और जैसे टाटा सन तरफ से भी अनाउंसमेंट हो चुकी है कि हम यहाँ पर जो भी यहाँ पर एक दो परसेंट का स्टेक गिरवी है वो भी कम कर रहे हैं। तो ये बात सभी तरीके से समझ में आती है कि कंपनी कैसे बोलकर। अब यहाँ पर मैंने आपको कंपैरिजन भी बताया था। और आप देखिए इसमें Adani POWER पर नोटिस करें आप तो एक पता चलेगा दोस्तों इसका जो लोअर सर्किट और अपर सर्किट का जो सर्कल चल रहा है उसमें आप नोटिस कर सकते हैं इसमें यहाँ पर लोअर सर्किट भी कंटिन्यू हुआ है। पहले स्टॉक ने अच्छी खासी तेज़ी बताकर सौ के ऊपर चला और बाद में इसने लोअर सर्किट भयंकर गिरावट दिखाकर बाद में लोअर सर्किट भी दिखा दिया एक बार दो बार। यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हैं लोअर सर्किट इसने दिखाया है। और अभी देखिए फिलहाल देखेंगे तो स्टॉक अपर सर्किट में चल रहा है। मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। आप देखिए इसके छः महीने के रिटर्न देखे तो ऐसा लगता है कि स्टॉक ने यहाँ पर 170% के रिटर्न कमा दिया इन्वेस्टर को। तो यहाँ पर अच्छी बात है कि स्टॉक ने अप ट्रेंड की पोजीशन दिखा दी। क्यों दोस्तों? क्योंकि ऑर्डर जैसे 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 ऑर्डर मिलते गए और साथ साथ अदानी ग्रुप के सभी जो सभी के स्टॉक आपको दौड़ते हुए देखने को मिले हैं। तो नोटिस कर सकते हैं स्टॉक पर। और आपको बता दूं इसका जो चार्ट पैटर्न है वो भी देखना, और जैसे उसकी क्लोजिंग भी देख सकते हैं आप, यहाँ पर परफॉर्मेंस देखिए अपर सर्किट में स्टॉक है फिलहाल, तो इसमें लोअर सर्किट भी कंटिन्यू हो सकता है। तो इसलिए मुझे लगता है आप बढ़िया तरीके से सभी चीज़ों पर नोटिस करना और आपको क्या करना है आप डिसीजन ले सकते हैं। और मुझे लगता है कि आपको कोई भी क्वेश्चन होता मुझे कमेंट में बताना, मैं आपको आंसर देने की कोशिश करूँगा। आप देखिए चार्ट पैटर्न जो दिखता है उस पर से नोटिस करना यह स्टॉक कहाँ से कहाँ तक जर्नी करा है और कैसे कैसे है। इसमें जो आपको एक गिरावट दिख रही है बिल्कुल आप नोटिस करना है, सभी जो छोटी मोटी गिरावट दिख रही है इस पर से पता चलेगा कि स्टॉक कैसा परफॉर्म करता है। तो आई होप आप यहाँ पर Adani POWER से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन देखकर अंडरस्टैंडिंग करते होंगे दोस्तों। और डिटेल बताने की बिजनेस की ज़रूरत नहीं, क्योंकि पावर सेक्टर में आती है सोलर पावर और साथ साथ यहाँ पर जो इलेक्ट्रिसिटी उसका वर्क कंपनी करती है। तो थैंक यू सो मच आपका कीमती देखकर सभी इन्फॉर्मेशन सुनने के लिए। Thank you.